Hello everyone, welcome back. तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से यूट्यूब के इस amazing channel learn and fun पे। तो बच्चों, जैसे कि हम आपके class 10th का third chapter pair of linear equations हम पढ़ रहे थे, तो हमने प्रीवियस टू लेक्चर्स यानी कि जो दो लेक्चर्स हुए उनमें हमने आपका सबसे पहले तो पेयर ऑफ linear equations क्या होते हैं, उनके कंसिस्टेंसी और इनकंसिस्टेंसी के बारे में पढ़ा। उसके बाद सेकेंड लेक्चर में बच्चों हमने जो मेथड्स हैं पेयर ऑफ linear equations को सॉल्व करने के, जिसमें आपका सब्स्टिट्यूशन मेथड और एलिमिनेशन मेथड आपके बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि बोर्ड्स एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं, तो उन मेथड्स को डिस्कस किया और उन पर बेस्ड हमने ढेर सारे क्वेश्चंस भी आपका प्रीवियस लेक्चर में किए थे। तो इस लेक्चर में अगर हम बात करें तो मैं आपको वर्ड प्रॉब्लम्स करवाने वाला हूं। वो वर्ड प्रॉब्लम जैसे कि आपका बहुत टाइम से जिन बच्चों को सबसे ज्यादा जिस चीज में प्रॉब्लम होती है कि ट्रेन पर बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है, उसके बाद बोट एंड स्ट्रीम पर बेस्ड क्वेश्चन है, टाइम एंड work पर बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें ढेर सारे बच्चों को प्रॉब्लम होती है। तो इस बात की बच्चों मैं गारंटी देता हूं कि इस लेक्चर को पूरा देखने के बाद आपको इनमें से किसी भी क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, और इस तरीके के कैसे भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में घुमा करके भी आपसे पूछ लेगा, आप बहुत चुटकियों में आंसर कर पाएंगे। तो इस पूरे वीडियो को एंड तक देखना ताकि हर एक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। तो रेडी, स्टार्ट करें? चलिए, तो चैप्टर प्रोग्रेस पर एक बार नजर मार लेते हैं, क्या क्या टॉपिक्स हमने डिस्कस किए हैं। ऑलरेडी मैं एक बार बता चुका हूं, तो एक बार नजर मार लो, है ना। आपको ये आइडिया रहना चाहिए कि इस चैप्टर में क्या क्या चीजें किस किस ऑर्डर में हमने पढ़ी हुई है, ठीक है। तो हम लास्ट टॉपिक पर हैं अपने वर्ड प्रॉब्लम्स पर। एक क्वेश्चन बोर्ड्स एग्जाम में आपको जरूर से देखने को मिलेगा। केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन भी यहीं से आपका बन जाता है, तो क्योंकि बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम से ये रिलेटेड है, तो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन जो कि आपका नया पैटर्न है एक तरीके से, तो उसमें जो क्वेश्चंस बनते हैं वो यही से इसी टाइप से आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए जी, तो आगे पर तो सबसे पहले कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स हैं अगर मैं बात करूं जो कि इस चैप्टर से पूछी जाती हैं। सबसे पहले तो एज रिलेटेड प्रॉब्लम। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर देखा होगा तो उसमें मैंने आपसे क्वेश्चन भी डिस्कस किया था एज रिलेटेड, जिसमें नूरी एंड सोनू टाइप कुछ ऐसा था, है ना। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एज रिलेटेड क्वेश्चन एक तो आपका पूछ लेता है कि फादर की एज अपने सन की एज की कुछ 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 है, मदर की एज अपनी डॉटर की एज से कुछ है, है ना। तो इस टाइप के ढेर सारे क्वेश्चंस आपका एज रिलेटेड बनते हैं, ठीक है, जो कि मैंने आपका प्रीवियस लेक्चर में भी डिस्कस किया था। सेकंड जो बहुत ही ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है टॉपिक, वो है आपका बोट एंड स्ट्रीम पर बेस्ड क्वेश्चन। और बोट एंड स्ट्रीम वाली प्रॉब्लम जो है बच्चों, ये आपको पेयर ऑफ linear इक्वेशन से भी क्वेश्चन पूछ सकता है और उसके साथ साथ आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन से भी आ सकता है। तो ये जो कॉन्सेप्ट मैं यहां पर तुम्हें समझाऊंगा, इस कॉन्सेप्ट को तुम यहां पर इस चैप्टर में और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में दोनों जगह पर अप्लाई कर पाओगे। तो बहुत ही अच्छे से फोकस के साथ समझना। उसके बाद थर्ड प्रॉब्लम आपके पास बच्चों टाइम एंड work पर, कि इस तरीके से हो जाता है ना कि 3 women and 4 man can do a work in 5 डेज या 10 डेज, या 5 women and 6 man can do a work in 2 days या 3 डेज, तो 1 वुमेन एंड 1 मैन कितने दिन में काम को फिनिश करेंगे। तो इस टाइप के प्रॉब्लम आपके टाइम एंड वर्क पर बेस्ड आते हैं। तो ऐसी प्रॉब्लम्स भी यहां पर आपको बहुत ज्यादा पूछी जाती है। ठीक है, चलिए जी, तो स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। बहुत ही बढ़िया। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है बच्चों, ये हमारा, अ, ट्रैवल पर बेस्ड क्वेश्चन है। ट्रेन और एक, अ, रूही एक बच्ची है उस पर बेस्ड क्वेश्चन है। ध्यान से समझते हैं क्वेश्चन क्या है बच्चों। Ruhi travels 300 kilometre to her home partly by train and partly by bus. ठीक है, तो रूही को अपने घर जाना है जो उसकी लोकेशन से 300 किलोमीटर की डिस्टेंस पर है। तो उतनी डिस्टेंस को वो कुछ पार्ट बस से ट्रेवल करती है और कुछ पार्ट वो ट्रेन से ट्रेवल करती है। ठीक है, डायरेक्ट नहीं है तो बस और ट्रेन दोनों से उसको जाना पड़ रहा है। ठीक है, She takes 4 hour if she travels 60 kilometer by train and the remaining by bus. उसको 4 आवर्स का टाइम लगता है जब वो 60 किलोमीटर बाई ट्रेन जाती है और रिमेनिंग डिस्टेंस जो आपकी मान लो 240 किलोमीटर, वो डिस्टेंस वो बस से ट्रेवल करती है। उसके बाद if she travels 100 kilometre by train, अगर वो फर्स्ट 100 किलोमीटर ट्रेन से ट्रेवल करती है और देन रिमेनिंग यानी कि 200 किलोमीटर वो बस से ट्रेवल करती है, तो उसको 10 मिनट्स लॉन्गर यानी कि 10 मिनट ज्यादा टाइम लग जाता है। ठीक है, उसको प्रीवियस के मुकाबले कितना एक्स्ट्रा टाइम लग गया, 10 मिनट्स उसको और ज्यादा लग गए। तो find the speed of the train and the bus separately. हमको ट्रेन और बस दोनों की स्पीड फाइंड करनी है अलग-अलग कि भाई उनकी स्पीड क्या होगी। देखो तो आपको यहां पर एक फिगर भी नजर आ रहा है, ठीक है, और यहां पर ये ट्रेन है फिर बस है। तो पहला पार्ट जो क्वेश्चन का सबसे पहला पार्ट है जिसमें वो 60 किलोमीटर ट्रेन से जाती है एंड 240 किलोमीटर बस से जाती है, ये वाले पार्ट पर पहले बात करते हैं। तो सबसे पहली चीज जो अननोन क्वांटिटी होती है, जैसे कि बस की स्पीड फाइंड करना है, ट्रेन की स्पीड फाइंड करना है, इनको हम वेरिएबल्स के थ्रू डिनोट कर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बच्चों यहां पर हम क्या करेंगे, जैसे कि लेट सपोज, ठीक है, let suppose speed of train जो है बच्चों, स्पीड ऑफ ट्रेन सपोज करिए हमारे पास क्या है बच्चों, एक्स किलोमीटर पर आवर, ये हमारे पास स्पीड ऑफ ट्रेन है। क्लियर है। Second part, speed of bus की अगर मैं बात करूं, ठीक है, स्पीड ऑफ बस की अगर हम बात करें तो let say this is Y kilometre per hour. Okay, अब आप इस तरीके से समझिएगा, हम दो डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हैं। ठीक है, आपको मालूम है कि डिस्टेंस क्या होता है, आपको मालूम है कि speed equal to distance upon में टाइम होता है। तो डिस्टेंस फाइंड करना है तो डिस्टेंस क्या हो जाएगी आपके पास, स्पीड इनटू में आपका टाइम, है ना। तो मतलब कि अगर मैं यहां पर बात करूं तो यहां पर फॉर्मूला लिख लेते हैं पहले, तो speed equal to distance अपॉन में आपका टाइम, ठीक है। अब समझिएगा ध्यान से, तो फर्स्ट 60 किलोमीटर, ध्यान समझिए, फर्स्ट 60 किलोमीटर डिस्टेंस को वो किससे ट्रेवल कर रही है, ट्रेन से। तो सपोज करो अगर मैं ये बोलूं कि first 60 kilometre speed of train क्या है हमारे पास, x किलोमीटर पर आवर है, तो x is equal to distance हो गई आपके पास 60 अपॉन में टाइम। लेट से जो टाइम उसने ट्रेन से ट्रेवल किया वो कितना है आपका टी वन है, सपोज कर लो थोड़ी देर के लिए ये टाइम आपका टी वन है। तो यहां से बच्चों अगर आप देखो तो टी वन की वैल्यू कितनी आ गई, या इस तरीके से अगर हम देखें तो टोटल टाइम कितना लगा उसको यहां पर, ओके 4 आवर्स। चलिए तो यहां से टी वन की वैल्यू आपके पास आ जाएगी 60 अपॉन में एक्स, ये पह-, ये पहला पार्ट बन गया, ठीक है। जब 60 किलोमीटर उसने ट्रेन से ट्रेवल किया, रिमेनिंग 240 किलोमीटर, देखिएगा स्पीड ऑफ बस हमारे पास क्या है बच्चों, वाई किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। अब सेकंड पार्ट इसी क्वेश्चन में, मतलब कि अभी हम सिर्फ इस पर बात कर रहे हैं, she travel 60 kilometre by train and the remaining by bus, तो अभी 60 किलोमीटर में कितना टाइम लगेगा वो हमारे पास टी वन आ गया। नेक्स्ट में अगर मैं यहां पर देखूं कि अगर वो बस से बाकी के डिस्टेंस 240 किलोमीटर को ट्रेवल करती है तो लेट से टाइम कितना लगता है, टी टू लगता है, ठीक है। तो अब आप यहां से देखो तो टी टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, T two is equal to यहां से आ जाएगा 240 अपॉन में आपका वाई। टोटल टाइम कितना दिया है ट्रेन से और उसके बाद बची हुई डिस्टेंस को बस से ट्रेवल करने का टोटल टाइम है आपके पास कितना बच्चों, 4 आवर्स का टाइम लग रहा है। तो T one plus T two आपके पास पहले केस में कितना दिया गया बच्चों, 4 आवर्स दिया गया। तो यहां पर अगर हम वैल्यूज को रख देते हैं तो क्या बन जाएगा, 60 अपॉन एक्स प्लस में आपके पास 240 अपॉन में y is equal to बच्चों यहां, यहां पर आपके पास कितना आ गया, 4 आ गया। ये आपका पास पहला इक्वेशन, इक्वेशन नंबर 1 बन गया। क्लियर है, 60 upon x plus 240 upon y is equal to 4, ये हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन निकल करके आ गया। सिमिलरली जैसे मैंने फर्स्ट इक्वेशन बनाया है इसी पर अगर मैं यूज करके दूसरा इक्वेशन बनाऊं, जैसे कि क्या बन रहा है, if she travels 100 kilometre by train, तो जहां पर 60 है वहां पर क्या आ जाएगा, 100 आ जाएगा, तो 100 upon x and remaining distance, तो यानी कि टोटल डिस्टेंस 300 किलोमीटर था, तो बची हुई डिस्टेंस कितनी हो गई, 200 किलोमीटर, ठीक है बच्चों। तो बची हुई डिस्टेंस को यहां पर आप अगर लिख दें, एक सेकेंड, अगर आपसे छुप नहीं रहा हो तो देखना, तो ये बन गया आपके पास 100 अपॉन एक्स प्लस में 200 अपॉन वाई, ठीक है। टोटल टाइम कितना लगा अब यहां पर, 10 मिनट्स लॉन्गर, दस मिनट ज्यादा लग गए, यानी कि अगर आप देखो तो फोर आवर्स तो पहले लग रहा था। टेन मिनट्स को भी अगर आवर में चेंज करता हूं तो यानी कि टेन अपॉन में सिक्सटी, टेन अपॉन सिक्सटी यानी कि वन बाई सिक्स, क्लियर। तो ये बन जाएगा आपके पास सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर प्लस वन यानी कि ट्वेंटी फाइव अपॉन में सिक्स। ये हमारे पास सेकेंड इक्वेशन बन गया। क्या बन गया बच्चों? हंड्रेड अपॉन एक्स प्लस में टू हंड्रेड अपॉन में वाई इज इक्वल टू आपके पास ट्वेंटी फाइव अपॉन में six. This is your second equation. Okay, clear है यहां पर कोई डाउट? चलिए अब हमें इनको सॉल्व करना है। तो बच्चों इस टाइप के क्वेश्चन को हम बोलते हैं equation reducible to linear equations in two variable. ठीक है, ये जो इक्वेशंस होते हैं अगर आप ध्यान से देखें तो क्या अभी इसमें अगर आप ऑब्जर्व करो तो क्या ये एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में linear equations हैं? सोच के बताइए, क्या अभी ये एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में linear equations हैं? क्योंकि लीनियर इक्वेशन का स्टैंडर्ड फॉर्म होता है a x plus b y plus c equal to zero. यहां पर तो सिक्सटी अपॉन एक्स है, टू फोर्टी अपॉन वाई है, इज इक्वल टू फोर गिवन है, तो यानी कि ये लीनियर इक्वेशन का फॉर्म नहीं है। तो ऐसे इक्वेशंस को हम क्या बोलते हैं? Equation reducible to pair of linear equations in two variable. और ये काम, ये रिड्यूस कन्वर्ट करना कैसे होता है, इसको समझते हैं। सबसे पहले यहां पर हम वन अपॉन एक्स को सपोज कर लेते हैं, क्या बच्चों, यू। एक दूसरा वेरिएबल मान लेते हैं कि one upon x variable u के बराबर है और वन अपॉन वाई वेरिएबल आपका वी के बराबर है। तो वन अपॉन एक्स और वन अपॉन वाई के प्लेस पर यू और वी रखोगे तो पहला इक्वेशन जो बनेगा आपका सिक्सटी टाइम्स यू प्लस में आपके पास two forty times v is equal to four. ये आपका सपोज करो इक्वेशन नंबर थ्री बन गया। और सेकेंड इक्वेशन बनेगा हंड्रेड टाइम्स यू प्लस में two hundred times v is equal to आपके पास ट्वेंटी फाइव बाई सिक्स, ये आपके पास फोर्थ इक्वेशन बन जाएगा। चलिए अब यहां पर हमने इसको इस तरीके से रिड्यूस कर लिया। अब आप चाहो तो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई भी कर सकते हो कि फोर से अगर पूरे इक्वेशन में डिवाइड कर लो, कर ले क्या, चलो डिवाइड कर लेते हैं। तो ये बन जाएगा फोर वन जा फोर, ठीक है, और फिर कितना आएगा टू आ गया, फोर फाइव, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो फिफ्टीन ये हो जाएगा, फोर सिक्सटी टाइम्स वी बन जाएगा। यहां से करोगे तो आपके पास फाइव से हंड्रेड को कैंसिल करेंगे तो फिफ्टीन फोर जा ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, तो फोर टाइम्स यू और ये बन जाएगा आपके पास एट टाइम्स आपका वी। तो एक तरीके से इसको भी हम सिंपलेस्ट फॉर्म पर अगर हम देखें तो ये बेसिकली आपका क्या बन गया, fifty times u, fifteen times u plus में आपके पास सिक्सटी टाइम्स आपका v is equal to आपके पास वन बन गया, और यहाँ पर आपके पास फोर टाइम्स u प्लस में एट टाइम्स आपका v is equal to आपके पास वन अपॉन में सिक्स बन गया। अभी चाहो तो और भी सिंप्लीफाई कर सकते हो। अब ये हमारे पास Linear Equations आ गए। अब इनको सॉल्व करने के लिए आप चाहो तो सब्स्टिट्यूशन मेथड भी यूज कर सकते हो या एलिमिनेशन मेथड भी आप यहां पर यूज कर सकते हैं। अब आप बताइए कि इसमें से आपको कौन सा मेथड है जो ज्यादा सिंपल लग रहा है, ठीक है, कौन सा है जो आप ज्यादा सिंप्लीफाई कर सकते हो। अगर नहीं भी करोगे तो एक काम हम यहां पर और ऑब्जर्व कर सकते हैं कि चलो एक काम करते हैं, इसको अगर मैं नहीं करता, चलो ठीक है, यहां पर अगर मैं एज इट इज लिख ही रहने देता हूं, ठीक है, चलो अगर इसमें हम कुछ भी चेंजेस नहीं करते, आप इसको इस तरीके से ले लीजिए, चलो नहीं भी इसको अगर मैं करता तब भी आप इसको ऐसे सिंप्लीफाई कर सकते हो। देखो सेकेंड इक्वेशन को तो हमने सिंप्लीफाई कर लिया, सेकेंड को हमने सिंप्लीफाई कर लिया आपका इस तरीके से कि देखो ट्वेंटी फाइव फोर जा ये हो गया आपके पास, ठीक है, और यहां पर आपके पास सही है, ठीक है, और ट्वेंटी फाइव एट जा, ठीक है। तो आप चाहो तो उसको ऐसे देख सकते हो कि सिक्सटी टाइम्स आपका यहाँ पर u है, प्लस में आपके पास टू फोर्टी टाइम्स आपका v है, इज इक्वल टू आपके पास यहाँ पर फोर है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो ये आपके पास है फोर टाइम्स u प्लस में eight times v is equal to आपके पास यहाँ पर वन अपॉन में आपका सिक्स है। देखो एलिमिनेशन मेथड अप्लाई करने के लिए मैंने फर्स्ट थर्ड इक्वेशन को एज इट इज रखा, उसमें कोई चेंज नहीं किया क्योंकि ऑलरेडी हमें सिक्सटी बनाना ही था, लेकिन इसमें चेंज कर लिया ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करके पूरे में, तो ये बन गया। अब देखना हमें, मुझे इसको अगर u के कॉफिशिएंट को सेम करना है तो इस इक्वेशन में फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पूरे में। देखो फिफ्टीन फोर द सिक्सटी मल्टीप्लाई हो जाएगा तो सिक्सटी आएगा और बाकी का एज इट इज आपको निकल करके आ जाएगा। तो कितना बन जाएगा बच्चों, तो यहां से अगर देखें तो ये बन जाएगा सिक्सटी टाइम्स u प्लस में आपके पास two forty times v is equal to आपके पास फोर, और यहां पर फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करने पर फिफ्टीन फोर द सिक्सटी टाइम्स u और प्लस में आपके पास फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी और फिफ्टीन एट जा आपके पास वन ट्वेंटी, तो ये वन ट्वेंटी टाइम्स आपके पास v और यहां से आपके पास फिफ्टीन अपॉन में सिक्स आ गया। सब कुछ सब्ट्रैक्ट कर देंगे अगर हम यहां से तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपके पास वन ट्वेंटी टाइम्स v, तो ये बन गया आपके पास वन ट्वेंटी, एक सेकेंड उसको ठीक कर लेते हैं, हाँ जी, तो वन ट्वेंटी टाइम्स v, ओके, Is equal to 24 minus में 15 अपॉन में 6, तो ये बन गया आपके पास 9 अपॉन में 6। तो उसको सॉल्व करेंगे तो v is equal to 9 upon में 6 इंटू में 120, तो ये आपके पास 1 अपॉन में 80 आ जाएगा। तो v की वैल्यू यहां से आपके पास कितनी आ गई, 1 अपॉन में 80। अब v की इस वैल्यू को क्या करेंगे बच्चों, हम अपने किसी भी इक्वेशन में यहां पर जाकर के अपना पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो v की वैल्यू को हम किसी भी इक्वेशन में अगर हम जाकर के अगर फॉर एग्जांपल इसी पार्ट में पुट कर देंगे, एक सेकेंड इसको इरेज कर देता हूं, ठीक है। चलो, तो अगर मैं v की वैल्यू को यहाँ जाकर के यहां पर पुट कर देता हूं, ठीक है, वन अपॉन एट्टी कोई भी इक्वेशन में, चाहो तो फर्स्ट इक्वेशन या सेकंड इक्वेशन, तो क्या बन जाएगा, 4 टाइम्स u प्लस में 8 इंटू में वन अपॉन एट्टी और इसके बाद यहां पर आपके पास वन अपॉन में सिक्स हो गया। क्लियर है? तो 4 टाइम्स u प्लस में 1 अपॉन में 10 इज इक्वल टू 1 अपॉन में 6, तो 4 times u is equal to 1 upon six minus में 1 अपॉन टेन, तो 60 एलसीएम आया, तो यहां से आ जाएगा आपके पास 10 माइनस में 6 यानी कि 4 अपॉन में 60, that is equal to 4 times u। तो 4 से 4 कैंसिल, तो u की वैल्यू 1 अपॉन में 60 आ गई। तो इस तरीके से u की वैल्यू 1 अपॉन सिक्सटी और v की वैल्यू आपके पास 1 अपॉन एट्टी। तो बच्चों अगर आप यहां पर देखो तो u की वैल्यू क्या है, 1 अपॉन एक्स, तो अगर ये हमारे पास 1 अपॉन में 60 है, ठीक है, तो इधर से हम क्या बोल सकते हैं कि x की वैल्यू आपके पास 60 आ जाएगी और 1 upon y is equal to v है, तो अगर ये हमारे पास 1 अपॉन एट्टी है तो यहां से y की वैल्यू हमको 80 आ जाएगी। तो हेंस बच्चों जो हमारे पास स्पीड ऑफ ट्रेन है वो आपके पास 60 किलोमीटर पर आवर आ जाएगा, ठीक है बच्चों, और स्पीड ऑफ बस जो है हमारे पास ये 80 किलोमीटर पर आवर आ जाएगा। तो ट्रेन और बस दोनों की स्पीड बच्चों यहां पर हमने आपका निकाल ली, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर हो गया 60 kilometre per hour and 80 kilometre per hour आपका ट्रेन और बस की स्पीड है। चलिए अब बच्चों हम इसी तरीके से अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। ये पहला पार्ट आपका कंप्लीट होता है, एक क्वेश्चन मतलब ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। चलिए अब बात करेंगे बच्चों स्पेशल प्रॉब्लम जैसे कि बोट एंड स्ट्रीम के पर बेस्ड कॉन्सेप्ट को। तो बोट एंड स्ट्रीम वाली प्रॉब्लम में बच्चों अगर हम ध्यान से देखें तो दो टाइप के केस यहां पर आपको मिलते हैं, एक है आपका upstream और दूसरा केस है आपका downstream, ठीक है। upstream क्या होता है, downstream क्या होता है, इसको समझते हैं। एक सिंपल सी बात अगर हम समझें कि लेट सपोज आप ना कभी रिवर राफ्टिंग करने गए हो, कभी आप में से किसी ने रिवर राफ्टिंग की है? नहीं की, हो सकता है कुछ बच्चों ने की हो या देखा हो रिवर राफ्टिंग में। तो बेसिकली अगर आप सपोज करो कि अगर आप रिवर राफ्टिंग करने जा रहे हो, यार मान लो आप रिवर में स्विमिंग करने जा रहे हो, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जिस डायरेक्शन में रिवर का फ्लो है, जहां पर स्ट्रीम का जो फ्लो चल रहा है, अगर उसी डायरेक्शन में आप चाहे तो अपनी बोट को लेकर के जाओ या आप स्विमिंग करो, तो आपकी स्पीड ना ऑटोमेटिक रिजल्टेंट स्पीड जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। और इसका कारण क्या है? इसका रीजन सबसे बड़ा ये है कि जो रिवर के फ्लो की जो स्पीड है ना वो आपकी स्पीड में ऐड हो जाएगी अगर आप फ्लो के डायरेक्शन में स्विमिंग करते हो। क्या करते हो? फ्लो के डायरेक्शन में अगर आप स्विमिंग करते हो। सेकेंड थिंग जो हम यहां पर आते हैं, ठीक है, सेकेंड थिंग ये है, अगर आप उसके अपोजिट डायरेक्शन में स्विमिंग करो, है ना, कहते हैं ना लहरों के विपरीत जो तैरता है, समझ रहे हो, अगर हम उसके अपोजिट डायरेक्शन में स्विमिंग करना स्टार्ट करते हैं तो क्या होगा, हमारी स्पीड स्लो हो जाएगी। जैसे कि यहां पर तुम देख भी पा रहे हो कि यहां पर स्पीड कितनी फास्ट है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में जब वो बाहर है तो स्पीड कितनी स्लो है। ये डिफरेंस आता है आपका downstream एंड upstream में। जिस केस में आप अपनी बोट को रिवर के फ्लो के डायरेक्शन में चलाते हैं उसको हम बोलते हैं डाउन द स्ट्रीम, और जब हम उसके अपोजिट डायरेक्शन में चलाते हैं तो उसको हम बच्चों अप द स्ट्रीम बोलते हैं, यानी कि upstream बोलते हैं। तो downstream में क्या होता है, जो नॉर्मल वाटर में जो बस जो हम बोल सकते हैं कि आपके बोट की जो स्पीड है, ठीक है, इन न्यूट्रल वाटर, उसमें क्या होता है बच्चों, वो स्पीड और रिवर की फ्लो की स्पीड दोनों ऐड हो जाती है। तो याद रखेंगे कि downstream में रिजल्टेंट स्पीड ऐड होती है और upstream में रिजल्टेंट स्पीड आपकी डिक्रीज हो जाती है। तो downstream में क्या करते हैं, downstream में बोट की स्पीड में प्लस हमारा क्या हो जाता है, रिवर की स्पीड ऐड हो जाती है, और upstream में बोट की स्पीड में से रिवर की स्पीड क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है, क्योंकि स्पीड वहां पर डिक्रीज होती है। तो ये केस है बच्चों downstream का। तो अगर मैं बोल रहा हूं कि बोट की स्पीड, समझिएगा, अगर बोट की स्पीड सपोज करो हमारे पास x किलोमीटर पर आवर है और फ्लो ऑफ द स्ट्रीम की स्पीड सपोज करो y किलोमीटर पर आवर है, तो downstream में resultant speed x plus y kilometre per hour होगा। लेकिन upstream में अगर ये क्या हो जाएगा बच्चों, ये आपका x minus y kilometre per hour हो जाएगा, ठीक है, upstream में x minus y kilometre per hour हो जाएगा। तो ये कहानी हो गई आपकी upstream एंड downstream की। अब इसी को बच्चों में यहां पर समझने वाले, बहुत ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, अ बोट गोस 30 किलोमीटर, यहां पर बेसिकली लगता है फॉन्ट एरर आया होगा, यहां पर क्वेश्चन लिखा हुआ है, ठीक है। चलो चलो, तो क्या लिखा, a boat goes 30 kilometre upstream and 44 kilometre downstream in 10 hours. 30 kilometre upstream जाते हैं, 44 किलोमीटर आपका downstream जाते हैं इन कितने टाइम पीरियड में, 10 आवर्स में। In 13 hours it can go 40 kilometre upstream and 55 kilometre downstream. Determine the speed of the stream and that of the boat in still water. और हमें बोट की स्पीड स्टिल वाटर में आपका फाइंड करनी है। क्लियर है? चलिए चलो तो ध्यान से समझते हैं बच्चों इसको। सबसे पहले हमें फाइंड क्या करना है, determine the speed of the stream and that of the boat. तो लेट सपोज बच्चों यहां पर हमने क्या कर लिया, let suppose speed of boat जो है, स्पीड ऑफ बोट जो है हमने क्या ले लिया बच्चों आपका x किलोमीटर पर आवर ले लिया, ठीक है। और स्पीड ऑफ स्ट्रीम हमने क्या ले लिया, स्पीड ऑफ स्ट्रीम हमने क्या ले लिया बच्चों आपका y किलोमीटर आपका पर आवर ले लिया। ये स्पीड ऑफ स्ट्रीम है, speed of boat x kilometre per hour and speed of boat आपके पास y किलोमीटर पर आवर है। चलो अब अगर मैं बात करूं downstream में रिजल्टेंट स्पीड क्या हो जाएगी, downstream में जो रिजल्टेंट स्पीड है वो आपकी x plus y kilometre per hour हो जाएगी। और सेम अगर बच्चों मैं upstream में बात करूं तो upstream में आपके पास कितनी हो जाएगी, x माइनस में y किलोमीटर पर आवर, ठीक है। ये हमने बच्चों upstream और downstream में भी आपकी रिजल्टेंट स्पीड यहां पर लिख दी। ये क्या है बच्चों आपकी रिजल्टेंट स्पीड है। और ये जो हमने बोट की स्पीड रखी है ये हमने स्टिल वाटर में ली है, in still water, in still water, ठीक है। तो स्टिल वाटर में बोट की speed x kilometre per hour और स्पीड ऑफ स्ट्रीम हमारे पास y किलोमीटर पर आवर। तो रिजल्टेंट स्पीड downstream में x प्लस वाई और रिजल्टेंट स्पीड upstream में x minus y kilometre per hour हो गया। क्लियर है यहां तक? चलिए अब अगर मैं इसके आगे देखूं, ध्यान से समझिएगा, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 30 किलोमीटर upstream एंड 44 किलोमीटर downstream में टोटल टाइम क्या लगता है आपके पास 10 आवर्स का। अब ध्यान समझना बच्चों, आपको मालूम है कि टाइम इक्वल टू क्या होता है बच्चों, डिस्टेंस अपॉन में आपका स्पीड, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड होता है। तो अगर मैं ये बोलूं, नोट करना, 30 किलोमीटर upstream, तो upstream में रिजल्टेंट स्पीड है आपके पास x माइनस वाई और प्लस 44 किलोमीटर downstream, 44 अपॉन x प्लस वाई। तो टोटल टाइम जो लग रहा है, टोटल टाइम जो बच्चों लग रहा है वो कितना है, थर्ड आपका 10 आवर्स का टाइम लग रहा है। कितना टाइम लग रहा है बच्चों, 10 आवर्स का टाइम लग रहा है। ओके, सिमिलरली बच्चों यहां पर नेक्स्ट इक्वेशन में 40 किलोमीटर upstream एंड 55 किलोमीटर downstream जाने में 13 आवर्स का टाइम लग रहा है। तो 40 किलोमीटर upstream एंड 55 किलोमीटर में आपका downstream जाने में आपको कितना टाइम लग रहा है, ये आपका लग रहा है 13 आवर्स का टाइम लग रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास सेकेंड इक्वेशन बन गया, 40 अपॉन में x minus y प्लस 55 अपॉन में x plus y is equal to 13। This is your equation number 1 and this is your equation number 2। Clear है?
ओके, चलो अब यहां पर मैं बात करूं, this is your first equation, this is your second equation. चलिए अब इन दोनों को सॉल्व करना है। अगेन ये जो इक्वेशन है ये आपके पेयर ऑफ linear equations तो है, लेकिन ये आपके अगर मैं देखूं तो उसके स्टैंडर्ड फॉर्म पे नहीं है। तो उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेकर के आने के लिए हम यहां पर one upon x minus y को u सपोज करेंगे and one upon x plus y को बच्चों हम यहां पर v सपोज करेंगे। तो अब हम क्या कर सकते हैं, इसको लीनियर इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म पे कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि पहले ये स्टैंडर्ड फॉर्म पे नहीं है। ठीक है, तो अब ये क्या बन जाएगा बच्चों, ये बनेगा आपके पास थर्टी टाइम्स u प्लस में forty four times v is equal to ten, और ये बन जाएगा आपके पास फोर्टी टाइम्स u प्लस में fifty five times v is equal to आपके पास थर्टीन। अगर मैं ये फर्स्ट इक्वेशन में अगर मैं आपका यहाँ पर फोर से मल्टीप्लाई कर दूं, सेकंड में अगर मैं यहाँ पर थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं पूरे में, तो मल्टीप्लाई करने पर हमको क्या मिलेगा, वन ट्वेंटी टाइम्स u प्लस में four four sixteen plus one seventeen, one seventy six v is equal to forty, और यहां पर मिलेगा आपके पास वन ट्वेंटी टाइम्स u प्लस में फाइव थ्री जब fifteen, fifteen plus one sixteen times v is equal to आपके पास थर्टी नाइन। दोनों को अगर हम यहां पर सब्ट्रैक्ट कर दें, क्या कर दें, सब्ट्रैक्ट, तो ये कैंसिल, यहां से कितना आया बच्चों, ये आया eleven times v is equal to आपके पास वन। तो सॉल्व करने पर v की वैल्यू हमको वन अपॉन में इलेवन आ गई। V की वैल्यू बच्चों हमको क्या आ गई, v की वैल्यू हमको यहां पर वन अपॉन में इलेवन निकल के आ गई। तो जैसे v की वैल्यू हमको वन अपॉन इलेवन निकल के आई, तो अब क्या हो जाएगा, अब इसका यूज करके हम आपका u की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो किसी भी इक्वेशन में अगर हम पुट कर देंगे, यानी कि थर्टी टाइम्स u प्लस में फोर्टी फोर टाइम्स वन अपॉन में इलेवन इज इक्वल टू आपके पास टेन, तो ये कैंसिल, तो thirty times u is equal to ten minus में फोर यानी कि सिक्स, तो u की वैल्यू आपके पास आएगी सिक्स अपॉन में थर्टी, मतलब कि वन अपॉन में फाइव। ठीक है बच्चों, कितनी आ जाएगी, वन अपॉन में फाइव। तो u की वैल्यू वन अपॉन फाइव। अब इसका यूज हम इस इक्वेशन में करें, तो यानी कि one upon x minus y is equal to आपके पास है फाइव, और one upon x plus y is equal to आपके पास कितना है बच्चों, हमको सॉरी ये आपके पास वन अपॉन फाइव है और ये आपके पास वन अपॉन इलेवन है। ठीक है, तो इसमें अगर वैल्यूज को रख देंगे, सिंपल सी बात, u की वैल्यू वन अपॉन फाइव, v की वैल्यू वन अपॉन इलेवन, तो यहां पर रख दिया, तो ये क्या बन गया, simple x minus y is equal to five and x plus y is equal to eleven. दोनों को अगर हम ऐड कर देते हैं तो two x equal to sixteen यहां पर, और x की वैल्यू यहां पर आपके पास एट किलोमीटर पर आवर आ गया। x की वैल्यू यहां पर आपका एट किलोमीटर पर आ गया, पर आवर आ गया। क्लियर है, x is equal to eight kilometre per hour आ गया। क्लियर है, उसके बाद y की वैल्यू को अगर मैं यहां पर निकालूं तो रख करके चेक करो, x की वैल्यू 8 किलोमीटर पर आवर यहां पर रख दोगे तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, चलो 8 प्लस में y is equal to 11, तो y is equal to यहां पर कितना आ जाएगा आपके पास, 11 माइनस में आपका 8 यानी कि आपके पास 3, तो y की वैल्यू हमको 3 किलोमीटर पर आवर आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, 3 किलोमीटर पर आवर। तो इस तरीके से बच्चों स्पीड ऑफ बोट हमारे पास कितनी हो गई, 8 किलोमीटर पर आवर हो गई, और स्पीड ऑफ स्ट्रीम हमको 3 किलोमीटर पर आवर आ गई। आई बात समझ में? तो स्पीड ऑफ बोट और स्पीड ऑफ स्ट्रीम दोनों ही हमको यहां पर निकल करके आ गया। फटाफट से नोट कर लो, क्लियर है, कोई डाउट यहां पर? सिंपल, एक बार फिर से समझ सकते हो, बोट की स्पीड मालूम है, स्ट्रीम की स्पीड मालूम है, तो हमें downstream और upstream से यहां पर रिजल्टेंट स्पीड निकालनी है। फिर केस के अकॉर्डिंग कि टाइम डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है, तो 30 किलोमीटर upstream जाने में टाइम, 44 किलोमीटर downstream जाने में टाइम, टोटल टाइम 10 आवर्स का है। यहां पर 40 किलोमीटर upstream और 55 किलोमीटर downstream जाने का टाइम 13 है। दोनों को रख करके 30u plus 44v is equal to 10, 40u plus में 55v is equal to 13, दोनों को सॉल्व किया, v की वैल्यू यहां पर आपके पास कितनी आ गई, v की वैल्यू यहां से सॉल्व करके हमको वन अपॉन इलेवन आ गई, और v की वैल्यू को इक्वेशन में रख करके सॉल्व किया तो u की वैल्यू वन अपॉन फाइव आ गई। बहुत ही बढ़िया। तो one upon x minus y equal to one upon five, one upon x plus y equal to one upon eleven, रख करके x माइनस वाई की वैल्यू फाइव, x प्लस वाई की वैल्यू इलेवन, सॉल्व किया, आंसर आ गया आपके पास एट हैंड सेकेंड का आंसर आ गया आपके पास कितना, 3। तो इस तरीके से आंसर आ गया। क्लियर है, कोई डाउट यहां पर? सिंपल, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके पास, 2 women and 5 men can together finish an embroidery work in 4 days. ठीक है, अब यहां पर क्वेश्चन जैसे कि टाइम एंड वर्क पर बेस्ड आ गया कि 2 women and 5 men can together finish an embroidery work in 4 days while 3 women and 6 men can finish it in 3 days. इसको थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म पर ऐसे लिखते हैं कि 2 वुमेन प्लस में 5 men together can finish a work in 4 days, दोनों को 4 डेज का टाइम लगा। अभी इसको समझना, अभी इस तरीके से सॉल्व नहीं करेंगे, अभी आपको हिंट बता रहा हूं। 3 वुमेन एंड 6 मैन, तो अब 3 वुमेन है और प्लस 6 मैन, दोनों ने मिलकर के इस पूरे काम को 3 डेज में फिनिश कर लेते हैं। ठीक है, find the time taken by 1 women alone to finish the work and also that taken by 1 man alone, कि एक वुमेन को कितना टाइम लगेगा और एक मैन को कितना टाइम लगेगा। तो ये तो तुमने सिर्फ हिंट लिखा है, क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसे करोगे? देखो सबसे पहले लेट सपोज A woman can finish the whole work, whole work in X days. A woman can finish the whole work in X days, ठीक है, and can finish the whole work in Y days, ठीक है। A woman can finish the whole work in X days and a, a man can finish the whole work in Y days, ठीक है। तो अब यहां पर देखो, सपोज, सपोज करना पूरे काम को फिनिश करने में एक्स डेज का टाइम लग रहा है और पूरे काम को फिनिश करने में वाई डेज का काम लग रहा है एक मैन को, ठीक है। अगर मैं तुमसे एक बात पूछूं कि सपोज करो एक काम को अगर तुम पूरी इफिशियंसी से लगातार करते हो, मतलब डेली बेसिस पर, तो मान लो एक काम को तुम्हें दस दिन लग रहे हैं करने में, एक काम को दस दिन लग रहे हैं करने में, और मैं ये कह रहा हूं कि तुमने डेली अपनी पूरी एफिशिएंसी का इस्तेमाल किया था, रोज तुमने अपनी पूरी ताकत लगाई थी काम को करने में, तो जितना आज किया उतना ही कल किया, उतना ही परसों किया, लगातार दस दिन तक उतना उतना करने पर दसवें दिन तुम्हारा काम फिनिश हो गया। तो आप खुद सोचो कि एक दिन में आपने कितना काम किया होगा, पूरे एक काम का वन अपॉन टेन पार्ट ही तो काम किया होगा, है ना। क्योंकि हम क्या सपोज कर रहे हैं कि जो मैन है, जो वुमेन है, ये पूरी एफिशिएंसी के साथ डेली काम कर रहा है, तो जितना दस दिन में किया एक दिन में उसका वन टेंथ पार्ट करेगा, दूसरे दिन में टू अपॉन टेन पार्ट करेगा, तीसरे दिन में थ्री अपॉन टेंथ पार्ट कर लेगा, चौथे दिन तक फोर अपॉन टेन, और टेंथ डे में पूरा काम फिनिश हो गया, ठीक है। तो अगर एक्स डेज लग रहे हैं पूरे काम को फिनिश करने में एक वुमेन को, तो हम लिख सकते हैं work done, work done by a women in a day, in a day is equal to one upon x. Similarly, work done by a man in a day, एक दिन में कितना लग जाएगा बच्चों, वन अपॉन वाई लग जाएगा। एक वुमेन को वन अपॉन एक्स, एक मैन को वन अपॉन वाई, ठीक है। तो वन अपॉन एक्स और वन अपॉन वाई आ गया, क्लियर है। अब यहां पर अगर यहां पर देखें ध्यान से, तो सोचो अगर टू वुमेन और फाइव मैन मिलकर के चार दिन में करते हैं, तो सोचो टू वुमेन और फाइव मैन एक दिन में कितना काम करेंगे। टू वुमेन और फाइव मैन, तो ध्यान समझना, एक वुमेन का एक दिन का काम है वन अपॉन एक्स, एक मैन का एक दिन का काम है वन अपॉन वाई। तो सोचो टू वुमेन का और फाइव मैन का एक दिन का काम क्या होगा? तो टू वुमेन का एक दिन का काम टू अपॉन एक्स हो गया, फाइव मैन का एक दिन का काम फाइव अपॉन वाई हो गया, और इक्वल टू फोर डेज में पूरा फिनिश कर रहे हैं तो एक दिन में वन अपॉन फोर करेंगे, ठीक है। सिमिलरली तीन वुमेन का और सिक्स मैन थ्री डेज में कंप्लीट करते हैं, तो तीन वुमेन के एक दिन का काम three upon x, six man का एक दिन का काम सिक्स अपॉन वाई, और एक दिन में कितना कर लेंगे? अगर तीन दिन में पूरा फिनिश कर रहे थे तो एक दिन में वन अपॉन थर्ड पार्ट करेंगे, वन अपॉन में थ्री। तो ये हमको अगेन दो लीनियर दो इक्वेशन मिल गए, equation number one and equation number two. ये हमको वापस से इक्वेशन नंबर वन और टू निकल के आ गए। अगेन ये आपके Linear Equations का स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है, इसको हम कन्वर्ट करेंगे। तो one upon x equal to हमने यू ले लिया, one upon y equal to हमने वी ले लिया। कुछ लोग डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हैं, आप भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपके पास टू टाइम्स यू प्लस में five times v is equal to one upon four, और ये बन जाएगा थ्री टाइम्स यू प्लस में six times v is equal to one upon में थ्री, ठीक है। चलिए इस इक्वेशन में हमने मल्टीप्लाई कर लिया, मान लो किससे मल्टीप्लाई कर लें, थ्री से मल्टीप्लाई कर लें, इसमें टू से मल्टीप्लाई कर लें, तो इससे बनेगा क्या, सिक्स टाइम्स यू प्लस में fifteen times v is equal to three by four, और ये बनेगा सिक्स टाइम्स यू प्लस में twelve times v is equal to two by three. Subtract कर दो तो ये कैंसिल, तो यहां से क्या बना, three times v is equal to three by four minus में आपके पास टू बाई थ्री, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व एलसीएम आया, ठीक है बच्चों, फोर थ्री जा ट्वेल्व एलसीएम आया, तो थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फोर टू जा एट, तो ये आपके पास वन अपॉन में ट्वेल्व आ गया। बहुत ही बढ़िया। तो v की वैल्यू अगर तुम देखो तो कितनी आ गई, वन अपॉन में ट्वेल्व, और यहां से थ्री और आ गया तो वन अपॉन में थर्टी सिक्स आ गया, वन अपॉन में थर्टी सिक्स। तो v की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, वन अपॉन में थर्टी सिक्स। तो one upon x equal to क्या हमारे पास v, तो one upon x equal to हमारे पास वन अपॉन में थर्टी सिक्स, तो x की वैल्यू हमको थर्टी सिक्स, सॉरी एक सेकेंड, ये y है ना, ये y है, ये y है, ये y है। तो बच्चों y की वैल्यू थर्टी सिक्स डेज आ गई, मतलब कि एक मैन, एक मैन पूरे काम को कितने डेज में फिनिश करेगा बच्चों, थर्टी सिक्स डेज में फिनिश करेगा। एक अकेला आदमी पूरे काम को थर्टी सिक्स डेज में फिनिश करेगा। क्लियर है? चलिए सिमिलरली बच्चों अगर हम सेकंड पार्ट पर बात करें सिमिलरली अगर हम सेकंड पार्ट पर बात करें तो y की वैल्यू को अगर आप यहां पर रख देते हो किसी भी इक्वेशन में, ठीक है, किसी भी इक्वेशन में अगर आप रख देते हो तो यहां पर बन जाएगा थ्री अपॉन एक्स प्लस में सिक्स अपॉन में thirty six is equal to आपके पास वन अपॉन में थ्री, तो ये आपके पास वन अपॉन में सिक्स आया। तो थ्री अपॉन में x equal to one upon में थ्री माइनस का वन अपॉन में सिक्स, तो ये आपके पास सिक्स आ गया और कितना बन गया थ्री टू जा, चलो तो ये आपके पास वन अपॉन सिक्स। तो x की वैल्यू अगर आप यहाँ, यहाँ से देखोगे तो कितना आ जाएगा, x की वैल्यू एटीन, यानी कि एक वुमेन पूरे काम को एटीन डेज में फिनिश कर लेगी। एक वुमेन कितने दिन में, एटीन डेज में, और एक मैन कितने दिन में, थर्टी सिक्स डेज में। तो अब ये कोई नहीं कह सकता कि भाई जो वुमेन्स हैं वो जाकर के काम में बातें करती हैं, नहीं भाई वो भी काम कर रही हैं और सबसे कम दिनों में एटीन डेज में अकेले काम कर ले रही हैं, और एक आदमी को कितना टाइम लग रहा है, थर्टी सिक्स डेज का। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपके यहां पर इसमें बनते हैं आपके इससे रिलेटेड, ठीक है। तो आई होप आपको बढ़िया से समझ में आया होगा। एक बार वापस से रिवाइंड करके देख लेना, और एक क्वेश्चन तुमको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, उस क्वेश्चन को जरूर से ट्राई करना। अ ट्रेन ट्रेवल्स, ये वाला क्वेश्चन है, इसको बहुत अच्छे से करना, बढ़िया क्वेश्चन है, जरूर से सॉल्व करके लेकर के आइएगा। नेक्स्ट क्लास में हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। चलिए जी, चलो तो इसको अब हम यहां पर फिनिश करते हैं, ठीक है। चलिए फिनिश नहीं हुआ, ओके ओके, चलो तो बच्चों अब इस लेक्चर को हम यहीं पर फिनिश करेंगे। अब कुछ क्वेश्चंस हैं, आप लोग प्रैक्टिस करिए, कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइएगा, तो बाकी चीजें हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।